देखिए विनीत बाबू,
हाँ जी।
तो मल्टीप्लिकेशन ऑफ matrix और जो हम matrix मैट्राइसेस करेंगे, जो मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्राइसेस करेंगे वो टू बाई टू मैट्राइसेस करेंगे। नोट कर लीजिए, नोट कर लीजिए। Order of a matrix कैसे लिखा जाता है?
two into
रो इंटू कॉलम। नहीं समझ में आया? पहले रो लिखा जाता है फिर कॉलम लिखा जाता है। विनीत बाबू कोई डाउट है?
ना जी।
So order of a matrix में हमेशा रो इंटू कॉलम लिखा जाता है। रो इंटू कॉलम का मतलब क्या हुआ? क्योंकि मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्राइसेस में ये काम की जी काम की चीज़ है।
रो ये रहता है, ये रहता है।
आप थोड़ा दो मिनट लगाइए, सिंपल सा कंसेप्ट है। इस पे सिंपल से क्वेश्चंस भी बनते हैं, वो क्वेश्चंस कैसे होते हैं वो भी आपको बताया जाएगा, चिंता मत कीजिए। जैसे आपके पास ये एक matrix है। अब पहले तो जो विनीत बाबू की डाउट है वो सबका डाउट यही होता है। उसका डाउट निवारण का सिर्फ एक इलाज जो मुझे अच्छा लगता है वो इलाज है ये कि बिल्डिंग के पार्किंग में जो कॉलम्स नज़र आते हैं वो ऐसे नज़र आते हैं। नहीं समझ में आया?
पीरियोडिक टेबल जैसे ही है ना, रो को।
वर्टिकल, जी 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 बिल्कुल ठीक है।
अच्छा हाँ तक ठीक है।
तो बिल्डिंग की पार्किंग में, कार पार्किंग में जो कॉलम्स होते हैं वो वर्टिकल होते हैं, उनको कॉलम्स बोला जाता है। तो जो वर्टिकल होते हैं वो क्या होते हैं? कॉलम्स।
पीरियोडिक टेबल जैसे भी दिख सकते हो।
बिल्कुल जैसे आपको अच्छा लगे, जो बात आप पकड़ सकें। मैं इस बात को पकड़ ली, पकड़ लिया तो मैं, मुझे ऐसे याद रह गया। तो अगर ये कॉलम है तो बाबू ये जो है ये क्या हो जाएगा?
रो।
रो। यहाँ तक ठीक है।
हाँ जी।
अब
अरे अच्छा हो गया, इसलिए टेढ़ा हो।
ऑर्डर जो लिखा जाता है वो रो इंटू कॉलम लिखा जाता है।
हम्म।
दो रो है और कॉलम कितने हैं?
दो।
तीन। नहीं समझ में आया
इसमें अच्छा हाँ।
मैडम? डाउट है? एक और एग्जांपल आपके सामने लिया जाएगा।
पर फिर
हाँ हाँ बोलिए बोलिए, शाबाश।
टू इंटू थ्री में अ, एक तो फिर मल्टीप्लाई नहीं हुआ ना।
चलिए अब आप चाहते हैं टू, ये मल्टीप्लाई नहीं है भैया, ये क्रॉस बोल लीजिए आप इसको।
नहीं नहीं, ऊपर बोल रहा हूँ।
ए ये यहाँ तक एक सिर्फ ऑर्डर की बात करेंगे, ऑर्डर ऑफ अ matrix की, अभी किसी और चीज़ की बात नहीं करेंगे।
क्रॉस में। ओके।
तो ऑर्डर ऑफ अ matrix क्या होता है? ऑर्डर ऑफ अ matrix में आप रोज गिनते हैं, आप कॉलम्स गिनते हैं, और फिर जैसे मुझे टू बाय थ्री का अगर मुझे एक matrix बनाना है तो उसमें रोज़ कितनी होंगी? दो, और कॉलम कितने होंगे? तीन। नहीं समझ में आया?
समझ आया।
तो दो रोज हैं और तीन कॉलम है। विनीत बाबू कोई डाउट?
ना।
बट अगर मुझे matrix बनाना है टू बाय वन का, तो रोज कितनी है? दो, और कॉलम कितने हैं?
दो। एक।
एक। नहीं समझ में आया?
हाँ जी।
अभी मुझे बनाना है टू बाय फोर का बना लेते हैं मैडम, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड ले लेते हैं। दो रो हैं, चार कॉलम है।
चार कॉलम।
श्रावणी जी कोई डाउट? ये जो क्रॉसेज हैं, ये जो क्रॉसेज हैं ये एलिमेंट्स हैं। विनीत बाबू समझ आ गया ना?
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
ये जो क्रॉसेज हैं ये एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स ऑफ अ matrix.
हम्म।
बहुत मुश्किल है।
ना।
तो जैसे आपके सिलेबस में जो श्रावणी जी बोल रही थी कि आपके सिलेबस में जो matrix हैं वो टू बाय टू के हैं, तो टू बाय टू मतलब एक एलिमेंट यहाँ, दूसरा एलिमेंट यहाँ, तीसरा एलिमेंट यहाँ, चौथा एलिमेंट ये।
टू बाय वन का भी है ना?
टू बाय वन का बना सकते हैं सर, जो आप करना चाहते हैं। टू बाय वन का बना लीजिए। दो रो, I am sorry, दो रो और एक कॉलम। आप वन बाय टू का बना सकते हैं,
फिर ऊपर एक ही रहेगा नीचे दो रहेगा।
एक रो दो column. Vineet Babu, order of a matrix में कोई डाउट है?
ना।
पक्का?
हाँ जी।
क्योंकि इसको लेके थोड़ा सा हम चीज़ों को कॉम्प्लिकेट करना शुरू करेंगे। अब समझिए ज़रा, पहले मैं आपको एग्जांपल लूँगा, कल भी यही चीज़ डिस्कशन में चलेगी, समझ लीजिए। अगर आपके पास x इंटू वाई का matrix है, नहीं समझ में आया, एक matrix x by Y का है, तो बाजू में ये किसके साथ मल्टीप्लाई होगा?
समझ आया।
Y into Z के साथ। नहीं समझ में आया?
ये दिया होगा या
दो मिनट, दो मिनट। इसका मतलब क्या हुआ, पहले इसको समझ लेते हैं। कहने का मतलब, अगर मेरे पास थ्री बाय टू का एक matrix है, ये हमेशा किससे मल्टीप्लाई हो सकता है? टू बाय समथिंग। नहीं समझ में आया? नहीं समझ में आया? मैं और एग्जांपल लूँगा, आप चिंता मत कीजिए। समथिंग इंटू टू का matrix सिर्फ टू बाय समथिंग से मल्टीप्लाई हो सकता है। कहने का मतलब, पहले matrix सुनिए जो मैं कह रहा हूं, पहले पहले ये ये कुछ भी हो सकता है,
बाई टू ही रहेगा या बाई? नहीं नहीं वो वाई को पूछ रहा हूँ।
ये वाले कुछ भी हो सकते हैं,
ये जो टू है।
ये भी कुछ भी हो सकता है।
ओके।
मैं एग्जांपल लूँगा, आपको खुद ऑब्वियस हो जाएगा। तो कहने का मतलब कि पहला जो matrix है उसके जो कॉलम है, मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ कि पहले matrix के जो कॉलम्स हैं वो दूसरे matrix के नंबर ऑफ रोज के इक्वल होने चाहिए। विनीत बाबू नहीं समझ में आया?
समझ आया।
Shravani ji कोई डाउट?
नहीं।
तो कहने का मतलब जैसे मैं एक matrix ले सकता हूँ फाइव बाई टू का और दूसरा matrix ले सकता हूँ टू बाई सेवन का, क्या ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं? जी हो सकते हैं। क्या है? क्योंकि ये सेम है। मैं एक matrix लेता हूँ थ्री बाई फोर का और दूसरा matrix लेता हूँ four by four by nineteen का, क्या ये मल्टीप्लाई हो सकते हैं? ऑफ कोर्स हो सकते हैं।
जी हाँ।
नहीं समझ में आया।
पर यदि उधर नंबर बदल गया।
पहले ये समझिए कि पहले matrix के नंबर ऑफ कॉलम्स और दूसरे matrix के नंबर ऑफ रोज वो बराबर होने चाहिए, वो इक्वल होने चाहिए।
अच्छा।
ये बात समझ में आई या नहीं आई?
समझ आई।
तो कहने का मतलब अगर आपको कोई आके बोलता है कि बेटा एक बात बताओ, इन दोनों की शादी करवाओगे, तो आप बोलेंगे नहीं सर, इनके तो गुण मैच नहीं होते, इनकी मत शादी कराओ, ये साले डिवोर्स करा लेंगे छः महीने में। नहीं समझ में आया? तो पहले matrix के कॉलम्स और दूसरे matrix के रोज मैच होने चाहिए। कोई दुख क्लेश वेदना। अब जो बालक बनेगा, जो बालक बनेगा वो पहले और ये जो बालक बनेगा वो बालक बनेगा फाइव बाय सेवन का matrix. यहाँ जो बालक बनेगा वो कौन सा बालक बनेगा? थ्री बाय नाइनटीन का matrix. यहाँ तो आप शादी करा ही नहीं सकते। नहीं समझ में आया मैडम? दुख क्लेश वेदना पक्का? इस पे क्वेश्चन बनता है, इनको बहुत पसंद है icse वालों को। तो अब देख लीजिए मैं क्या लिख रहा था कि अगर एक matrix है एक्स बाय वाई का तो दूसरा matrix हो सकता है वाई बाय जेड का।
बाय जी।
अब इसका मतलब समझ आया, वाई और वाई सेम होगा तो बालक जो बनेगा वो ऑटोमेटिकली उसका जो ऑर्डर बनेगा वो एक्स बाय जेड का बनेगा। मेरी बात नहीं समझ आ रही।
समझ आई।
इसका मतलब ये हुआ कि अगर पहला matrix है आपके पास टू बाय वन का, दूसरा matrix है वन बाय टू का, तो जो बालक बनेगा विनीत बाबू वो किसका बनेगा? टू बाय टू का। नहीं समझ में आया? जैसे two rows and one column, कैसे? दो रो और एक कॉलम का matrix, दूसरा matrix कौन सा? एक रो और दो कॉलम का। तो जो भी बालक बनेगा, अब उसकी चिंता मत कीजिए क्या बालक बनेगा, वो बालक जो बनेगा वो बालक ऐसे बनेगा टू बाय टू का, दो रो दो कॉलम। विनीत बाबू नहीं समझ में आया।
बोलो भाई।
इसका क्या बालक बनेगा? फोर बाय
वो बालक का नाम क्या उसकी चिंता मत करो। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि टू बाय वन का अगर एक matrix है, पहला जो matrix है वो टू बाय वन का है और दूसरा जो matrix है वो वन बाय टू का है, तो जो बालक बनेगा उसका जो ऑर्डर होगा, मैं सिर्फ ऑर्डर की बात कर रहा हूँ, जो ऑर्डर होगा वो टू बाय टू का matrix बनेगा।
हम्म।
अब आप जो पूछ रहे हैं कि सर ये तो बताओ ये एलिमेंट में होगा क्या, मैं वो कह रहा हूँ कि उसकी चिंता मत कीजिए, मैं आपको सिर्फ ये कह रहा हूँ।
हम्म। हम्म।
नहीं समझ में आया
समझ आया।
मैडम को डाउट है? दुक्लेश वेदना। दो रो एक कॉलम, एक रो दो कॉलम, दो बटा दो। अब ये मैं सिर्फ आपकी एक शुरुआत करना चाहता हूँ, मैं आपकी शुरुआत करना चाहता हूँ। उसके बाद कल जब हम मिलेंगे, कल जब हम मिलेंगे तो हम देखेंगे कि डिटेल में होता क्या है।
डिटेल
अभी जो मैं आपको बात समझाई है मल्टीप्लिकेशन की, वो जो बात समझाई है वो सम-, बात लिखी होगी यहाँ पर, जिसमें बनेगा क्वेश्चन। ये देखिए ऐसा क्वेश्चन बनता है। पहले का ऑर्डर अगर m बाई एन है और दूसरे का ऑर्डर अगर n बाई पी है तो प्रोडक्ट पॉसिबल है। नहीं समझ में आया क्यों? क्योंकि n और n दोनों सेम हैं। और जो बालक बना matrix सी जो बना उसका ऑर्डर क्या होगा? M into P, M into P। भाई नहीं समझ में आ रहा, मास्टर खुद से बातें करता जा रहा है।
समझ आया।
इस पे क्वेश्चन बनता है। मैं इसलिए ये छोटा सा पार्ट वन आपको दिखा देना चाहता था। कल आप आएंगे तो आपको बताया जाएगा कि पहला पिताजी का नाम एम क्रॉस एन, माताजी का नाम एन क्रॉस पी,
समझ आया।
या माताजी का नाम एम क्रॉस एन, पिताजी का नाम एन क्रॉस पी, जिसको भी पहला मानना चाहते हैं वो आपकी इच्छा है। लेडीज़ हैं, लेडीज़ मारेंगी मुझे, तो जिसको भी जैसे भी आप रखना चाहते हैं। तो बालक का नाम पहले तो ये देखिए, गुण तब मिलेंगे जब पहले के कॉलम और दूसरे के रोज ये तो मैच होने चाहिए।
तो ये नंबर में भी अच्छा ऑर्डर की बात करें।
ऑर्डर जो है वो तो नंबर ही है ना
तो नहीं, जैसे मैं पूछा उधर उधर सिक्स है तो उधर भी सिक्स होना चाहिए वैसे नंबर।
भाई। हम नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स की बात कर रहे हैं, हम एलिमेंट्स की बात नहीं कर रहे कि उसके अंदर six seven two three.
हाँ वो बोल हाँ। हाँ।
There are two different things. One is element. Element मतलब वो अंदर matrix के अंदर जो नंबर लिखा हुआ है उसकी बात नहीं हो रही, ऑर्डर की बात हो रही है।
अंदर जो
या तो जो बालक बनेगा उसका जो ऑर्डर है वो क्या होगा? एम क्रॉस पी। ये बात समझ आई या नहीं आई?
आई।
तो ये बना आपका ये बना आपका कि एक ना एक नंबर का क्वेश्चन बनता है ये ऑर्डर्स पे। तो मैं चाहता था कि ये एक बार आप इसको थोड़ा सा समझ लें। तो फॉर एग्जांपल पहला matrix है थ्री बाय टू का, दूसरा है टू बाय वन का, तो जो बालक बनेगा वो थ्री बाय वन का बनेगा। नहीं समझ में आया?
समझ आया।
अब आप जो मेरे से पूछ रहे हैं कि सर मल्टीप्लिकेशन कैसे करेंगे, मैं उसको कह रहा हूँ गोली मारो। आप सिर्फ ये देखो, ये थ्री बाय टू का matrix है, ये टू बाय वन का matrix है, ये देखो बालक देखो, बालक कितने का बना?
थ्री बाय वन
थ्री बाय वन का। नहीं समझ में आया? मैं सिर्फ आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
समझ आया।
अब वो जो मल्टीप्लिकेशन, उसमें जो हवन करने के लिए जो सामग्री लगेगी, क्या क्या लगेगा, कितना घी, शक्कर, नारियल कितना लगेगा, वो कल आपको बता दिया जाएगा।
ठीक।
समझ आया?
हाँ जी।
तो अभी तो हम सिर्फ उन वर वधु के जो गुण है वो मैच कर रहे हैं। देख रहे हैं विनीत बाबू,
हाँ जी।
क्योंकि इस पर क्वेश्चन भी बन जाता है। अब कल हम देखेंगे कि यार ये जो मल्टीप्लाई किया जाता है, मल्टीप्लाई किया कैसे जाता है। बात समझ में आई?
हम्म।
आ, मैं आपको कोई क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ इसका। हाँ, जैसे हाँ, तो एक्चुअली मैं आपको क्वेश्चन नंबर टू दे दिया, आप ऐसे कीजिए क्वेश्चन नंबर वन कर लीजिए। तो जैसे इसको देख के, इसके ऑर्डर्स देख के आपको समझ आएगा कि क्या इनकी शादी करवा पाएंगे नहीं करवा पाएंगे। मेरी बात समझ में आई?
ठीक है।
भाई बात समझ आ रही है ना?
समझ आ रही है।
और मूड है तो आप ये भी लिख सकते हैं कि बालक का जो है, बालक का जो ऑर्डर बनेगा वो क्या बनेगा। मित्रों कोई डाउट यहाँ तक?
ना।
दुख क्लेश वेदना?
ना।
आ, शायद कोई और क्वेश्चन मिलता है ऑर्डर का, नहीं है जी बताइए
और सर जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं मैट्रिसेस
मैडम। ऑर्डर में कोई डाउट है?
और नहीं हाँ
पक्का? क्योंकि देखिए इन्होंने मल्टीप्लिकेशन किया नहीं हुआ, ये डर जाएंगे।
हाँ नहीं ऑर्डर का ही है।
जी हाँ बताइए।
सो हमें उसके एंड में ऑर्डर लिखना होता है एवरी मल्टीप्लिकेशन।
नहीं नहीं, मल्टीप्लिकेशन में लिखना नहीं होता। देखिए ऑर्डर का जो क्वेश्चन है, मैं ट्राई करूंगा कल मैं आपको कुछ क्वेश्चन ही दिखा दूंगा, या हमने शायद एमसीक्यू में किए हुए हैं ऑर्डर वाले, अगर मैंने किए हुए हैं, शायद शिवांग के साथ किए हुए हैं, तो मैं आपको वो प्लेलिस्ट, वो वीडियो भेज दूंगा, उसमें एमसीक्यू matrix के, मैट्राइसेस के जो एमसीक्यूज़ हैं उसका अगर कोई लेक्चर हमने रिकॉर्ड किया हुआ है वो मैं आपको भेज दूंगा। उसमें आप देखेंगे कि ऑर्डर के क्वेश्चंस पूछते हैं और कैसे क्वेश्चंस आपको समझ आ जाएंगे। समझ आया? तो कल जब मिलेंगे तो मैं आपको मल्टीप्लिकेशन सिखा दूंगा। ठीक है जी। बाबा जी मीटिंग बंद कर रहा हूँ।
यस।